नमस्कार दोस्तों, चैनल में आपका स्वागत है। So finally royal green sector बासठ का Result आ चुका है, ड्रॉ हो चुका है। डेट बहुत खिसकाए गए थे, हम लोग काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे, अटकले लगाए बैठे थे, बट फाइनली वो दिन आ गया, विनर लिस्ट आ चुकी है। पिछली वीडियो के लिए माफ़ी माँगता हूँ, जब ड्रॉ चल रहा था मैं काम से बाहर में था एंड जिस डिवाइस में मैं शूट करता हूँ वो डिवाइस मेरे पास नहीं था, तो मैंने जल्दी से अपना जो मोबाइल था उसमें एक वीडियो शूट करी और उसे अपलोड करने की कोशिश करी। सो क्वालिटी वो नहीं आ पाई वीडियो में एंड साउंड में भी, रियली माफ़ी चाहता हूँ, बट स्टिल काफ़ी अच्छा मुझे उस पर रिस्पॉन्स मिला। ठीक है, I am I am I am very happy with the response. So the thing is, मैंने मैं जैसे ही फ्री हुआ मैंने विनर लिस्ट को देखा, ध्यान से नहीं देखा, थोड़ा थका हुआ था। ठीक है, अभी मैं रात के सवा एक बजे वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं ध्यान से नहीं देख पाया, बट मैं कमेंट्स देख रहा था और कमेंट्स देख के मुझे फील हुआ कि मुझे शायद विनर लिस्ट को थोड़ा सा ध्यान से देखना चाहिए। तो मैंने विनर लिस्ट देखी और उसमें मुझे एक पैटर्न दिखाई दिया, ठीक है, जो मैं यह मानता हूं कि मुझे आपसे वो पैटर्न शेयर करना चाहिए, आ, क्योंकि ये एक, एक बहुत ही नया रुझान है जो मैंने फर्स्ट टाइम फील किया। और उसके बाद मैंने इससे पहले भी जितने विनर लिस्ट आ चुके हैं, मतलब मे बी इस साल, मैंने सबको ध्यान से देखा और वो पैटर्न मुझे उन सब में नहीं दिखा। ठीक है, सो द थिंग इज, मुझे ऐसा लग रहा है कि अब गेम थोड़ा सा चेंज हो चुका है। ठीक है, हमारे खेल में आ, कुछ नए खिलाड़ी अब एंटर हुए हैं जिनकी प्रायोरिटी प्रायोरिटी थ्री से भी ज़्यादा है। वो कौन है? प्रायोरिटी वन, प्रायोरिटी टू वाले। ये कौन होते हैं? ये वैसे मेरे ख्याल से पीमे वाले होते हैं। अभी पीमे कौन है? प्रधानमंत्री आवास योजना वाले। ठीक है, तो पैटर्न क्या है चलिए मैं आपको बताता हूं। प्रोजेक्ट आईडी 81 रामा होम्स, इनकी विनर लिस्ट मैंने देखी, इसमें कोई भी पीमे वाला नहीं था। प्रोजेक्ट आईडी 59 हैबिटेट 102, इनकी विनर लिस्ट में भी कोई पीमे वाला नहीं है। प्रोजेक्ट आईडी 85 our famous signature global imperial, इनकी भी विनर लिस्ट में कोई पीमे वाला नहीं है। Project ID 60 once again signature global Superbia, इनके भी विनर लिस्ट में कोई पीमे वाला नहीं था। Project ID 48 HCBS Auroville, same result, कोई पीमे वाला नहीं है विनर लिस्ट में। Project ID 10 Habitat Prime, इनकी भी विनर लिस्ट में कोई पीमे वाला नहीं है। ठीक है, सो ये देख के हम आज तक ये सोचते आए हैं कि भाई गेम हमेशा प्रायोरिटी थ्री से स्टार्ट होती है, इनको ही प्रायोरिटी दी जाएगी और अगर जगह बच गई तो प्रायोरिटी फोर वाले कुछ सिलेक्ट हो जाएँगे। प्रायोरिटी वन एंड टू वाले आ, मुझे ऐसा लगता था कि मुझे क्या, हम सबको ही लगता था, जितने भी इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाते हैं, जितने ब्रोकर्स हैं, जितने भी ज्ञानी लोग हैं, क्लैरिटी गिवर वाले हैं, respect to all of them, तो वो भी यही बोलते थे कि भाई one two I don't know क्यों नहीं करते, मे बी फाइनेंशियल रीजन या मे बी वो अपने ही पचड़ों में इतने फंसे हुए कि इसमें घुसते नहीं है इस पूरे गेम के अंदर, what ever the reason. तो हमने आज तक उन्हें कभी वो नहीं किया, मतलब नोटिस नहीं किया। आप भी खुद देख रहे हैं, मैंने आपको बताया जितनी मैंने विनर लिस्ट आपको दिखाया कि ये लोग घुसते नहीं थे, तो गेम हमेशा थ्री फोर से ही स्टार्ट होती थी। अब देखते हैं Royal Green जो कि है प्रोजेक्ट आईडी 76। अब ध्यान से सुनिएगा, टू बी एच के जनरल कितने सिलेक्ट हुए 157 एंड पीमे वाले कितने सिलेक्ट हुए 45। पीमे वालों पे ध्यान दीजिएगा, इन्होंने आज तक कभी किसी प्रोजेक्ट में खेलना मतलब ट्राई नहीं किया था, बट इसमें देखिए कितने पीमे वाले 45। ठीक है जी। Three B H K type one general कितने सिलेक्ट हुए 16 और पीमे वाले कितने थे 338। 338 the whooping number. आज तक जिनका नंबर दूसरे प्रोजेक्ट्स में जीरो होता था, ये भाई आज 338 पे पहुँच गए। Three B H K type two general 135, पीमे वाले 69, जो जीरो थे उनके नंबर्स अब ये हो गए हैं। ठीक है, तो इससे आपको क्या रुझान मिल रहा है? इस समय ये रुझान मिल रहा है कि अब शायद इस प्रोजेक्ट की वजह से या फिर अब से जो पीमे वाले हैं उनको भी इंटरेस्ट आना शुरू हो रहा है इस पूरे प्रकरण में, इस पूरे गेम में। ठीक है, ये जो अफोर्डेबल हाउसिंग जो भी चलता था, तो अब से गेम प्रायोरिटी थ्री फोर की नहीं होगी, अब वन टू थ्री फोर की होगी और ऑब्वियसली वन टू वालों को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी। ठीक है, तो अब क्या कर सकते हैं, I don't know.
अगर आप का नाम नहीं आया है और आप आगे भी गेम खेलना चाहते हैं, और मैं ये इमेजिन कर रहा हूँ कि अब पीमे वालों को भी इंटरेस्ट आ रहा है, तो भाई आपको भी देखना पड़ेगा कि आप पीमे के लिए एलिजिबल है या नहीं है, ठीक है। अगर आप एलिजिबल है तो भाई जनरल में अप्लाई मत करिए, आप फिर पीमे वाला जो टैब है उसको सिलेक्ट करके ही अप्लाई करिएगा। अच्छा, इनका क्या है भाई, क्राइटेरिया क्या है? मोटा माटी मोटी बात बताऊं तो जो एल I ji projects होते हैं, अगर उन पे आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका या आपके स्पाउस का पूरे इंडिया में कहीं भी पक्का घर नहीं होना चाहिए। आपकी इनकम छः लाख से कम होनी चाहिए ईयरली, ठीक है। ये मोटी बात थी, इसमें और भी कई सारे क्राइटेरियाज है, बट ये मैंने कुछ क्राइटेरिया मेन आपको बताया यहाँ पे कि भाई ये जो लोग होते हैं ये पीमे के लिए एलिजिबल होते हैं। So the thing is, it's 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 a very it's a very strange pattern जो मैंने इस बार ही फील किया है। और मेरे ख्याल से जितने भी अभी हमारे फ्रेटर्निटी के जो लोग हैं वो भी अगर नोटिस करें तो मे बी वो भी इस वीडियो में बताए कि भाई पीमे वाले अब आ गए हैं, अभी क्यों आ गए हैं, कैसे आ गए हैं, इनको इसमें इंटरेस्ट क्यों आया। वैसे देखो ऑब्वियसली बात है, प्रोजेक्ट बहुत ही प्रीमियम लोकेशन पे था, ठीक है, 62, that means in the golf course extension road, it's big deal. But I don't know यार, क्योंकि हम ये सोच के बैठते थे कि ये अपने पचड़ों में इतने फंसे रहते हैं कि शायद ये घुसेंगे ही नहीं, बट ठीक है भाई, ये नया पैटर्न सुनने मिला। तो भाई प्रायोरिटी थ्री वालों अब थोड़ा भाई और आ, कमर कस लो। <laughs> अब पीमे के थ्रू अप्लाई करना भाई, तभी आपके चांसेस बढ़ेंगे। अगर ये रुझान, ये जो ट्रेंड है जो आ, ये Royal Green में देखने को मिला, वो अगर अब आगे भी रिपीट होगा तो मुश्किल हो जाएगी, ठीक है। अब इस चीज़ को आप, इस इंफॉर्मेशन को आप कैसे ग्रैब करते हैं वो आप स्वतंत्र हैं उसको सोचने के लिए। बट अगर हम सोचे कि सब कुछ फेयर हो रहा है, I hope वैसे सब कुछ हुआ ही होगा फेयर, who knows. तो भाई पीमे वाले आ, बाजी मार गए पहली बार, ठीक है। So thank you very much. मेरे पिछले वीडियो में मुझे जिन लोगों ने भी इस इस चीज़ को लेके कमेंट किया था तो मेरा ध्यान उस चीज़ के ऊपर गया, तो मैंने थोड़ी सी और हल्की सी रिसर्च करी एक्स्ट्रा, और इस वजह से मैं ये वीडियो बना पाया। सो, इस वीडियो में बस इतना ही। एंड uh, कोई कमेंट है, कोई क्वेरी है तो मुझे बताइएगा। आप भी विनर लिस्ट को देखिए, अपने रिसर्च खुद करिए और मुझे बताइएगा कि आप क्या फील करते हैं इसको लेके, आपका क्या सोचना है, आपका क्या कहना है इस पूरे प्रकरण के ऊपर। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much.